गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASS के TGT PGT कला टेस्ट सीरीज के रात के आठ बजे के आज के इस वीडियो में। क्लास शुरू करने से पहले एक दो बातें का ही बस जिक्र होता है, वो हमेशा हर वीडियो में हुआ है। सबसे पहली बात होती है कि आठ बजे ये क्लास डेली चलती है और जो भी नए जुड़ते हैं उनके लिए इन्फॉर्मेशन है कि आठ बजे ये क्लास डेली चलती है। दूसरी बात यह है मित्रों कि हमेशा मैं कहता हूँ कि पूरा वीडियो देखा करिए, क्योंकि मैं कुछ प्रश्नों का जिक्र करता हूँ, कुछ प्रश्नों का कमेंट्स के द्वारा आपसे आंसर मांगता हूँ, तो जो वीडियो में वहाँ तक पहुँचता है वही उसका आंसर देता है। इससे ये पता चलता है कि कुछ ही लोगों ने वीडियो को वहाँ तक देखा है। अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखते हैं तो आगे जब प्रश्न कुछ नए आएंगे जो हमारे चैनल में, हमारे इस वीडियो में या किसी भी वीडियो में मौजूद हों, तो फिर आपको पछतावा होगा या आपको ये लगेगा कि सर ने इस तरह का कोई क्वेश्चन नहीं पढ़ाया है। तो ये तब होगा जब आप उसको पढ़ेंगे ही नहीं, आप छोड़ देंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और पूरे प्रश्नों को देखिएगा, तब जाके आपको समझ में आएगा कि हाँ इसमें कि, किस तरह के प्रश्न हैं और कुछ सर ने बीच में पूछा भी है क्या। आप लोग के लिए भी कुछ कमेंट्स में पूछा जाता है कि आप भी कमेंट्स करिए, जिसका जिक्र अभी मैं करूँगा इस वीडियो में। और तीसरी बात यह है कि छः बजे टेलीग्राम पे जो प्रश्न डाले जाते हैं वो प्रश्न बहुत अच्छे अच्छे चुन के आपके लिए डाले जाते हैं। आपको सिर्फ उस पर मत करना है, वोट करना है और उसके लिए आपको ज्वाइन होना पड़ेगा। टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करके उसमें जो है आपको AMU CLASSES ज्वाइन करना पड़ेगा सर्च मार के। वह आपको डेली शाम को छः बजे के बाद मिलता है और उसके वोट जो भी बहुत अच्छे आते हैं आपके, ठीक है। और उससे आपकी तैयारी और भी एक तरह से कहते हैं बूंद बूंद से सागर भरना, तो बूंद बूंद से सागर भरना ही उसको कहते हैं जो आपको मैं बता रहा हूँ। और उस पर आप लोग जो डिस्कशन करते हैं वो डिस्कशन भी आप एक दूसरे से करिए, वो भी एक बहुत अच्छी बात है। और डिस्कशन करना भी चाहिए एक दूसरे से, क्योंकि तैयारी का सबसे बेहतरीन जो मजबूती है वो डिस्कशन करना ही होता है, ठीक है। तो चलिए इन्हीं कुछ बातों के साथ शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न का। और आज हमने लिया है पाल शैली। पाल शैली से संबंधित प्रश्नों की बेहतरीन श्रृंखला आज हमने ली है। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पाल शैली के बारे में। थंबनेल देख के भी आप जान गए होंगे कि पाल शैली के बारे में आज पढ़ने वाले हैं। तो पाल शैली से संबंधित ट्वेंटी प्लस प्रश्नों की सीरीज है। और चलिए अपने आप को टेस्ट करिए कि पाल शैली में कितनी जानकारी आपने रखा है अपनी तैयारी में। और कुछ कमेंट्सों को भी लेंगे जो हमारे कमेंट्स में जुड़े हुए सब्सक्राइबरों के द्वारा लिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। और चैनल पर पहली मर्तबा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। पहला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि पाल शैली का सर्वश्रेष्ठ चित्रकला किसके शासन के समय में माना जाता है? पाल शैली का सर्वश्रेष्ठ चित्रकला यानी सर्वश्रेष्ठ चित्रकारी करने का जो समय माना जाता है पाल शैली में, वो कौन से शासक के समय को माना जाता है, ये पूछ रहा है। नारायण के, शिवपाल, देवपाल या विग्रहपाल, इनमें से पाल शैली का वह कौन सा शासक है, चाहे किस शासक का समय था जहाँ पे सर्वश्रेष्ठ यानी सबसे अच्छा चित्रकला का जो है माना जाता है दौर, यानी चित्रकला का जो दौर माना जाता है सबसे अच्छा उन्हीं के शासनकाल में माना जाता है। तो मित्रों, पहले प्रश्न की शुरुआत होती है आंसर से हमारे सी देवपाल के। सबसे सर्वश्रेष्ठ यानी सर्वश्रेष्ठ यानी सबसे अच्छा चित्रकला पाल शैली में जिस शासक के समय माना गया वो थे देवपाल। ठीक है, पहले का राइट आंसर सी है। और बढ़ेंगे हम दूसरे प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या दो आपके सामने है। आप देख रहे हैं पाल शैली से संबंधित प्रश्नों की आज की सीरीज। दूसरा प्रश्न आपसे कह रहा है, पाल शैली को तिब्बत इतिहासकार लामा तारानाथ ने किस नाम से पुकारा था? पाल शैली को तिब्बत इतिहासकार जिनका नाम था लामा तारानाथ ने एक और नाम से पुकारा था, एक और नाम से उसको कहा था, वो क्या नाम था? पूर्व शैली या नाग शैली कहा था उन्होंने उसको, यानी पाल शैली को। बौद्ध शैली या जैन शैली पुकारा था लामा तारानाथ ने। पूर्वी शैली या राजस्थानी शैली कहा था, या बिहारी शैली तथा बंगाली शैली। इनमें से कौन से नाम से लामा तारानाथ जो तिब्बत इतिहासकार थे, कला इतिहासकार भी थे, पाल शैली को जिस नाम से पुकारा वो नाम कौन सा था? यह है हमारा दूसरा प्रश्न। पाल शैली से संबंधित प्रश्नों की आज सीरीज चल रही है और उम्मीद करता हूं कि आपको आज के वीडियो बहुत पसंद आएंगे। और मित्रों, हमारे दूसरे प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा पूर्वी शैली तथा नाग शैली को तिब्बत इतिहासकार लामा तारानाथ ने पाल शैली का नाम एक और दिया था, पूर्वी शैली तथा नाग शैली उन्होंने पुकारा था उसको। ठीक है, दूसरा प्रश्न यही था। और तीसरे प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। प्रश्न संख्या तीन। प्रश्न संख्या तीन कह रहा है, ताड़पत्र पर किस लिपि में पोथियां लिखी गईं? ताड़पत्र पर पोथियां जो लिखी गईं वो किस लिपि में लिखी गईं, यानी लिपि कौन सी इस्तेमाल की गई? उदयपुरी लिपि थी ताड़पत्र पे जो पोथियां लिखी गई थी, ब्रह्मी लिपि थी ब्राह्मणी, देवनागरी लिपि थी या मोटी लिपि में लिखी गई थी। तो ताड़पत्र पे जो लिपि लिखी गई थी वो किस भाषा की लिपि थी, यानी किस तरह की लिपि लिखी गई थी उसमें। ठीक है, तो मित्रों, हमारे तीसरे प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा देवनागरी लिपि में। कौन सी लिपि में? देवनागरी लिपि में। आगे बढ़ते हैं। कहीं भी कोई भी प्रश्न में डाउट हो तो कमेंट्स कर दीजिएगा, अगले वीडियो में उसको जरूर देखा जाएगा, बेहिचक एकदम। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या चार कह रहा है, सबसे पहले लघु चित्र किस पर बनाए गए? फर्स्ट ऑफ ऑल जो लघु चित्र बनाए गए वो कहाँ बनाए गए थे? वस्त्र पे बनाए गए थे, कागज पर, ताड़पत्र पर या कांच पर? ठीक है, चौथा प्रश्न का ये पूछना है। और पहला कमेंट्स हम लेंगे। पहला कमेंट्स टेलीग्राम में था और टेलीग्राम में रूमी सिद्दीकी एक हैं, उसमें जुड़े हुए हैं। टेलीग्राम के कमेंट्स हैं, ले रहा हूं मैं। उन्होंने लिखा है, सर क्या आप ऑनलाइन क्लास लेते हैं तो फीस कितनी लेते हैं? रूमी सिद्दीकी जी का ये सवाल है, मेल हो या फीमेल जो भी हो। सबसे पहले रूमी सिद्दीकी जी से मैं ये कहना चाहूँगा कि ऑनलाइन क्लास यही है जो आप देख रही हैं। यूट्यूब पे हमारी ऑनलाइन क्लास यही होती है जो आप देख रही हैं, यही ऑनलाइन क्लास है, इसी को ऑनलाइन क्लास बोलते हैं, पहली बात। दूसरी बात यह है सिद्दीकी जी कि फ्री क्लास मैं लेता हूँ, मेरी क्लास फ्री है, कोई पेड बैच नहीं है, कोई फीस नहीं है, ठीक है, मेरी क्लास फ्री है। तो आपको सिर्फ ऑनलाइन के माध्यम से देखना है। आपको मेरे यूट्यूब पे अगर आप मेरी जुड़ी हैं, अगर मेरे टेलीग्राम पे हैं तो जाहिर सी बात है आप मेरे यूट्यूब पे जुड़ी होंगी। तो अगर आप मेरे यूट्यूब पे जुड़ी हैं तो आपको डेली रात आठ बजे बस ये वीडियो देखना है। अगर आठ बजे नहीं देख पाती हैं तो बाद में भी आप वीडियो देख सकती हैं। प्लेलिस्ट है, वहाँ पे जाके पुरानी वीडियो देख सकती हैं। और 2022 के सभी वीडियो मैं एक प्लेलिस्ट में इकट्ठा करके रख रहा हूँ, उसको भी आप देख सकती हैं। पीछे के जो वीडियो मैंने इसमें डाल दिए हैं ऑलरेडी। तो फ्री क्लास चलती है और फ्री ही ऑनलाइन क्लास चल रही है, यानी कि उस पर आपको सबको एक साथ पढ़ाया जाता है, ना कि किसी से कोई पेड बैच कोई पैसा लिया जाता है और ना ही किसी के लिए कोई स्पेशल प्रश्न तैयार किया जाता है। सबके लिए समान प्रश्न तैयार होते हैं और सबको समान तरीके से जो है यूट्यूब पे अपने मैं देता हूँ और आपको भी उसी तरह से दूंगा, कोई स्पेशल किसी के लिए नहीं है। तो बस याद रखिएगा, AMU CLASSES free class देती है आपको। तो उम्मीद करता हूँ कि आपके प्रश्नों का उत्तर आपको मिल गया होगा और हमारे इस प्रश्न का उत्तर होगा ताड़पत्र पे। सबसे पहले लघु चित्र बनाए गए ताड़पत्र पे, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या पाँच है। पांचवा प्रश्न कह रहा है कि पाल शैली में रेखाओं में क्या दर्शाया गया? पाल शैली में जो रेखाएं हैं उसमें क्या दर्शाया गया, रेखाओं में क्या दर्शाया गया है? कठोरता दर्शाई गई है, गति, प्रवाह दर्शाया गया है या लयात्मक रेखाएं हैं। यानी पाल शैली की जो रेखाएं हैं वो किस तरीके से दर्शाई गई हैं, किस तरीके से दिखाई गई हैं, ये है हमारा पांचवा प्रश्न।
और पांचवें प्रश्न का उत्तर फटाफट कमेंट्स बॉक्स में ड्रॉप करते जाइए। मेरे उत्तर से पहले आज आप भी 20 प्लस प्रश्नों की सीरीज देख रहे हैं और इस 20 प्लस प्रश्नों की सीरीज में आप देख रहे हैं पाल शैली से संबंधित प्रश्नों की सीरीज। आज का थीम है आपका वीडियो का पाल शैली और पाल शैली के प्रश्न यहाँ पे हैं आपके। और आज देखिए पाल शैली में कितने प्रश्न आपके सही जाते हैं, ये आपको आज टेस्ट करना है। और हमारे इस पांचवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा कठोरता। पाल शैली में रेखाओं को दर्शाया गया कठोरता में। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या आपका छठा है ये, और छह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, प्रसिद्ध मठ विक्रमाशील की नींव किसने रखी? विक्रमशिला, देखिएगा ध्यान से, पढ़ने में मिस्टेक हुआ है। प्रसिद्ध मठ विक्रमशिला, विक्रमशिला जो एक प्रसिद्ध मठ है उसकी जो नींव रखा गया वो किसके द्वारा रखा गया? देवपाल के द्वारा, महीपाल, उदयपाल या धर्मपाल? पाल शैली का वो कौन सा शासक था जिसने विक्रमशिला मठ, जो एक प्रसिद्ध मठ है, उसकी नींव रखी थी? और इस प्रश्न का उत्तर देने से पहले एक कमेंट्स और लेंगे हम आज, और वो कमेंट हमारा था। हमने आपसे सवाल पूछा था कल के एक, एक प्रश्न में, जिसमें यह था कि किस काल को संक्रमण काल के नाम से भी पुकारा जाता है, और उसी प्रश्न में मैंने ये भी पूछा था कि संक्रमण काल को यानी मध्य पाषाण काल को संक्रमण काल के नाम से पुकारा जाता है। ये मैंने प्रश्न आपको जो है कल के वीडियो में डाला था। और मैंने ये भी पूछा था कि संक्रमण काल के अलावा मध्य पाषाण काल को और किस नाम से पुकारा जाता है। ये मेरे किसी सत्रहवें या अठारहवें क्वेश्चन के प्रश्न में ये कमेंट्स मैंने पूछा था, और इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि जो लोग वहाँ तक पहुँचे थे वही लोग उसका जवाब दे रहे थे, टेलीग्राम पे भी और कमेंट्स बॉक्स में भी। बहुत लोग वहाँ तक नहीं पहुँचे, मतलब उन्होंने पूरी वीडियो नहीं देखी, तो उसके लिए मुझे दोषी मत मानिएगा। जब कंपटीशन में जाइएगा और कुछ प्रश्न ऐसे आ जाएंगे जो हमारे वीडियो में बीच में मौजूद हों और बाद में आपको उसका अफसोस हो, तो उसके लिए हमें जो है जिम्मेवार मत ठहराइएगा। और ठहराइएगा तब जब आप पूरा वीडियो देखिएगा, क्योंकि जब तक पूरा वीडियो नहीं देखेंगे तो आपको बाकी प्रश्नों नए नहीं मिलेंगे। और अगर मिल भी जाते हैं, हो सकता है आपको लेट से मिले, आप नहीं देखे बाद में देखें और आप जो है पछताएं कि काश मैं पहले देख लिया होता। तो ऐसा करने से अच्छा है कि आप रेगुलर देख रहे हैं, अगर फ्री लाइन ऑनलाइन क्लास आपकी है ये, तो आप पूरी वीडियो को देखा करिए जब भी टाइम निकालिए। कोई ज़रूरी नहीं कि आप आठ बजे ही अपने टाइम को निकाल के देखिए, आप आठ बजे के अलावा कोई भी टाइम बना के आप देख सकते हैं। तो मेरे कमेंट्स में कई लोगों ने कमेंट्स किया, कई लोगों ने उसका जो है मध्य पाषाण काल का इंग्लिश नाम भी दिया कि सर उसको इस नाम से भी जानते हैं। मैंने ये नहीं पूछा था कि अंग्रेजी नाम क्या है उसका, मैंने पूछा था कि संक्रमण काल है तो उसके अलावा किस और किस काल से नाम उसको पुकारते हैं। तो एक बात जानिए, संधि।
संधिकाल के नाम से उसे पुकारते हैं। संक्रमण काल, संधिकाल, मध्य पाषाण काल को इस दो नाम से पुकारा गया है। एक प्रश्न मैंने खुद डाला था और एक यहाँ आपको बता दे रहा हूँ, संधिकाल को मध्य पाषाण काल भी कहा जाता है। तो ये कमेंट्स मैंने पूछा था, कई लोगों ने जवाब दिया, आपका जो भी जवाब रहा आप देख लीजिए और हमारा आंसर मैंने आपको बता दिया। और हमारे छठे प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा डी धर्मपाल। प्रसिद्ध मठ विक्रमाशील का नींव रखने वाला जो शासक था वो था धर्मपाल। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सात की तरफ। जिक्र करेंगे सातवें प्रश्न का। सातवां प्रश्न आपसे पूछ रहा है मित्रों, पाल शैली में बौद्ध धर्म के किस शाखा से संबंध रखते हैं? यानी पाल शैली बौद्ध धर्म के कौन से शाखा से, किस शाखा से रिलेशन रखता है? जो पाल शैली थे, पाल शैली के जो लोग थे वो बौद्ध धर्म की कौन सी शाखा से, क्योंकि बौद्ध धर्म में दो शाखाएं बट गई थी, एक हीनयान और दूसरा महायान। तो इसमें ऑप्शन आपका दिख भी रहा है हीनयान और महायान, लेकिन सवाल यहाँ ये है कि पाल शैली के जो शासक थे, यानी पाल शैली में जो लोग थे वो बौद्ध धर्म के तो अनुयायी थे, लेकिन बौद्ध धर्म के कौन सी शाखा से वो रिलेशन रखते थे? सवाल नंबर सात यही कहना चाहता है। मैं हमेशा कहता हूँ कि समझना जरूरी है सवाल को, और समझ के आंसर देना सबसे बेस्ट तरीका है। हड़बड़ाहट में अगर देंगे तो आप मिस कर जाएंगे अपने सवाल को भर्तियों में। ठीक है, तो मित्रों सातवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो आपका हो जाएगा महायान शाखा से। ठीक है, पाल शैली के जो दौर चल रहा था उस दौर के जो लोग थे बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, लेकिन बौद्ध धर्म के महायान शाखा से वो लोग संबंध रखते थे। हीनयान और महायान दो चीजें थीं। आगे बढ़ते हैं और आठवें प्रश्न का जिक्र करते हैं हम। आठवां प्रश्न पूछ रहा है कि लघु चित्रकला भारत के किस हिस्से में विकसित हुई थी? लघु चित्रकला जो है वो भारत के किस हिस्से में विकसित हुई थी? भारत के वो कौन सा हिस्सा था जहां विकास किया लघु चित्रकला ने? पूर्वी हिस्सा था, उत्तरी हिस्सा था, उत्तर पूर्व था या उत्तर पश्चिम था? इनमें से वो कौन सा जगह था, कौन सा एरिया था कह लीजिए, जहां पे लघु चित्रकला भारत में विकास के रूप में हुआ? यह है हमारा आठवां प्रश्न। और आठवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो आपका हो जाएगा पूर्वी में। कहाँ पे? पूर्वी में। लघु चित्रकला भारत के पूर्वी हिस्से में विकसित हुई थी, ज़्यादातर पूर्वी हिस्से में ही विकसित पाया गया है लघु चित्रकला को। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या नौ। नौ नंबर प्रश्न कह रहा है, बौद्ध धर्म विनय पिटक, बौद्ध धर्म, बौद्ध ग्रंथ, सॉरी बौद्ध ग्रंथ है जिसका नाम है विनय पिटक। पूछ रहा है किस भाषा में लिखा गया है विनय पिटक। ये बौद्ध ग्रंथ है जिसका नाम है विनय पिटक, और इसको किस भाषा में लिखा गया है, यानी कौन से लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया है इस ग्रंथ को लिखने में। संस्कृत भाषा का इस्तेमाल किया गया, पाली भाषा का, उर्दू भाषा में या भारतीय भाषा में, इनमें से वो कौन सी भाषा है जिसमें विनय पिटक लिखा गया बौद्ध ग्रंथ। ठीक है, तो 20 प्लस प्रश्नों की सीरीज चल रही है, पाल शैली स्पेशल चल रहा है आपका ये सीरीज, और आपको आज टेस्ट करना है अब इस पाल शैली में संबंधित प्रश्नों में से कितने प्रश्न अभी तक इस वीडियो के जरिए इसमें से कितने प्रश्न आप तैयार रखे हैं, ये आपको आज टेस्ट कर लेना है। और वो टेस्ट आप आज खुद ईमानदारी से बताएंगे कि कितना आप जाते हैं सही, और हमारे इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा पाली भाषा में बौद्ध ग्रंथ विनय पिटक जिस भाषा में लिखा गया वो भाषा थी पाली भाषा। बढ़ेंगे दस नंबर प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या दस आपके सामने है, दस नंबर प्रश्न है और दस नंबर प्रश्न कह रहा है मित्रों, पाल शैली में गंधव्यूह, पाल शैली में जो गंधव्यूह है में कुल कितने चित्र बने हैं। पाल शैली में जो गंधव्यूह है उसमें कुल चित्रों की संख्या कितनी है? एक सौ चौवालीस है, एक सौ बीस है, एक सौ छब्बीस है या एक सौ तेईस है। पाल शैली में गंधव्यूह में कुल चित्रों की संख्या कितनी बताई गई है या कितने चित्र बने हैं उसमें, ये कह लीजिए। ये पूछ रहा है आपका दस नंबर प्रश्न। और दसवें प्रश्न का उत्तर कमेंट्स बॉक्स में फटाफट डालते जाइए और अपने उत्तरों का जांच करते जाइए कि आप आज पाल शैली से संबंधित इस प्रश्नों की इस वीडियो की सीरीज में कितना आपने पाल शैली से संबंधित प्रश्नों को तैयार करके रखा है, ये आज आपके इस वीडियो के टेस्ट में क्लियर कर लेंगे अपने आप को। ठीक है, तो मित्रों हमारे इस दसवें नंबर प्रश्न का जो सही जवाब होता है वो होगा एक सौ छब्बीस। गंधव्यूह में, पाल शैली के गंधव्यूह में बने चित्र जो थे टोटल वो एक सौ छब्बीस बने थे। ठीक है, प्रश्न संख्या ग्यारह की तरफ हैं हम। ग्यारहवें प्रश्न का अब हम जिक्र करेंगे और ग्यारह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, पाल शैली में किस ग्रंथ का सबसे अधिक बार चित्रण किया गया? पाल शैली में एक ग्रंथ है जिसका सबसे अधिक बार चित्रण किया गया है, चित्रकारी किया गया है, उस ग्रंथ का नाम क्या है? प्रज्ञा परमिता, देखिएगा इसमें मात्रा हट गया है, परमिता है, अपरमिता, पंचशिखा, महामयूरी। तो इनमें से वो कौन सा ग्रंथ है पाल शैली का? यानी कि सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि पाल शैली का वो ग्रंथ है और सबसे अधिक बार यानी ज़्यादातर बार उसी ग्रंथ का जो है चित्रण किया गया है पाल शैली के दौरान। और वो ग्रंथ कौन सा है इस चारों में से, ये है हमारा ग्यारहवां प्रश्न। और इसी प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट्स बॉक्स में मेरे उत्तर से पहले देना है। और जो भी नए लोग जुड़ रहे हैं, सबसे पहले उनको मैं बता दूं कि जो भी नए लोग जुड़े वो सबसे पहले टेलीग्राम पे जरूर जाएं। जब जुड़े तो टेलीग्राम पे जाएं, क्योंकि जब भी आप हमारे चैनल से जुड़ेंगे तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम लिंक मिलेगा। अगर नहीं मिलता है तो आप हमारे इस मोबाइल नंबर पे कमेंट्स कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे आपको five two nine seven seven nine इस नंबर पे आप हमारे व्हाट्सअप कमेंट्स कर दीजिए तो आपको टेलीग्राम लिंक वहाँ भी, भी मिल जाएगा, अगर आपको नहीं मिलता है तब। और वहाँ जाने के बाद आपको ठीक छः बजे के बाद आपको एक प्रश्न पुटअप किया जाता है और अच्छे प्रश्न होते हैं। अभी तक जितने प्रश्न डाले गए हैं सब लोगों ने पसंद किए हैं। उस पर आपको जो है अपने वोट करने होते हैं, वोट परसेंटेज उसमें दिखाता है मुझे, और मुझे इससे पता चलता है कि आपकी तैयारी नए प्रश्नों के अनुसार कैसी है। और वो सभी प्रश्न कभी ना कभी मैं अपने वीडियो में दो चार प्रश्नों को डाल दिया भी करूँगा बाद में, लेकिन जो नए हैं उनके लिए इन्फॉर्मेशन है, जो पुराने हैं जिनके पास नहीं है मोबाइल नंबर मैंने इसमें डाल दिया है, यहाँ भी आप देख सकते हैं। और ग्यारहवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा मित्रों प्रज्ञा परमिता। पाल शैली में जिस ग्रंथ का सबसे अधिक बार चित्रण किया गया वो प्रज्ञा परमिता है। आपसे प्रश्न ऐसे भी उल्टा घुमा के पूछ सकता था, प्रश्न में एक प्रश्न में दो प्रश्न तीन प्रश्न बना के पूछ सकता है कि जैसे मान लीजिए कह देगा कि प्रज्ञा परमिता का चित्रण सबसे अधिक बार किया गया, ये ग्रंथ निम्न में से किस शैली से संबंधित है, इतना लंबा कर दिया तो आपको याद रहना चाहिए कि पाल शैली का एक ग्रंथ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बारह। बारह नंबर प्रश्न देखिएगा क्या पूछना चाहता है। बारहवां प्रश्न है, पाल शैली के चित्र विदेश के किस संग्रहालय में संरक्षित हैं? पाल शैली के जो चित्र हैं विदेश के संग्रहालय में भी रखे गए हैं, संरक्षित किए गए हैं, सुरक्षित किए गए हैं। तो वो चित्र जो विदेश के संग्रहालय में रखे गए हैं पाल शैली के, वो कौन से संग्रहालय में विदेश के? रूबरू संग्रहालय पेरिस, बोस्टन संग्रहालय लंदन, अमेरिका संग्रहालय या आल सोसाइटी ऑफ लंदन। इनमें से वो कौन सा संग्रहालय है जहाँ पे पाल शैली के चित्र रखे गए हैं? विदेश शब्द का इस्तेमाल किया है, मतलब विदेश में रखे गए हैं, ठीक है। और इस प्रश्न का उत्तर देने से पहले एक कमेंट्स लूंगा और उस कमेंट्स के बारे में जो है थोड़ा सा मैं जिक्र करूंगा। जो भी था मेल या फीमेल जिन्होंने भी कमेंट्स किया था यूट्यूब पे या फिर टेलीग्राम पे शायद था, वो भी था, टेलीग्राम पे भी था, इतना मुझे याद नहीं है ठीक से, लेकिन उन्होंने कहा था सर जो भी चार विकल्प आप बताते हैं तो एक विकल्प के अलावा जो तीन विकल्प है उसके बारे में भी कुछ जानकारी दिया करिए, मतलब उसके बारे में भी डिस्कस किया करिए। इससे ये होगा कि कम समय में हमको बहुत सारे प्रश्नों की तैयारी हो जाएगी। सबसे पहले बात की अगर एक विकल्प के बाद बाकी विकल्पों के बारे में चर्चा करने लगे तो यहाँ हमारा वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और इतना वीडियो लंबा सब लोग नहीं देखते हैं, ये आप जान लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पे फीमेल वर्ग में ज़्यादा गृहिणी भी जुड़ी हुई हैं और वो घर के कामों के अलावा पढ़ाई का भी समय निकालती हैं, तो उनको एक समय चाहिए, तो वीडियो लंबा नहीं होना चाहिए। और मैं भी कोशिश करता हूँ कि वीडियो इतना लंबा ना हो, तो इतना अगर डिस्क्राइब किया जाएगा तो फिर काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, तो घंटों का जो है प्रोसेस हो जाएगा और उसके लिए जो है प्रॉब्लम ये होगी कि समय नहीं मिल पाएगा लोगों को देखने का। तो इस तरह से नहीं किया जा सकता। हाँ, कुछ प्रश्नों का जिक्र किया जा सकता है जो ज़रूरी है। बस इतना ही मैं आपसे कहना चाहूँगा। आप जो भी इन्होंने कमेंट किया था उनके बारे में बता दे रहा हूँ। और इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा बोस्टन संग्रहालय लंदन। बारह नंबर प्रश्न कह रहा है विदेश संग्रहालय में जहाँ रखे गए उसका नाम है बोस्टन संग्रहालय लंदन। तेरह नंबर प्रश्न देखिएगा क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या तेरह, भोजपत्र पर पोथियां निर्मित की गई निम्न में से कौन सी शैली में? भोजपत्र, भोजपत्र पर पोथियां जो है वो निर्मित की गई, वो शैली कौन सी है जिसमें निर्मित की गई? क्या वो जैन शैली है, पाल शैली है, राजस्थानी शैली है या मुगल शैली है? ठीक है, तेरहवां प्रश्न आप देख रहे हैं पाल शैली से संबंधित प्रश्नों की बेहतरीन सीरीज आज के इस वीडियो में। और पाल शैली से संबंधित कितने प्रश्न आज आपके सही जाते हैं या आज आपको कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना है, और कितने तैयार हैं वो अपने आप को ईमानदारी से खुद जांच लेना है। तो मित्रों, तेरहवें प्रश्न का जिक्र किया गया है भोजपत्र पोथियों पर निर्मित की गई इनमें से कौन सी शैली है जिसमें पोथियों पर निर्मित की गई है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा पाल शैली, भोजपत्र और एक और है जिसका नाम है ताड़पत्र। भोजपत्र वो ताड़पत्र, दो चीजें हैं, भोजपत्र ताड़पत्र, इन दोनों पे जो है पोथियां निर्मित की गई पाल शैली में। ठीक है, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह। चौदह नंबर प्रश्न देखिएगा आपसे क्या पूछ रहा है। चौदह नंबर प्रश्न कह रहा है मित्रों कि पाल शैली में चित्रों की पृष्ठभूमि क्या थी? पाल शैली में जो चित्र बने उनकी पृष्ठभूमि क्या रही?
काला रहा उनकी पृष्ठभूमि, सफ़ेद रहा, लाल रहा या नीला रहा? इसमें से किस कलर में रहा पाल शैली के चित्रों की जो पृष्ठभूमि थी, सरफेस एरिया था जो पृष्ठभूमि थी, वो किस तरह की रही, किस कलर की रही? ठीक है, तो मित्रों चौदह प्रश्न का राइट आंसर होगा काला। किसकी रही? काले कलर की रही पाल शैली के चित्रों की जो पृष्ठभूमि थी। कभी-कभी प्रश्न ऐसे भी आपसे पूछ सकता था कि काले, काला रंग के चित्रों की पृष्ठभूमि निम्न में से किस शैली की खासियत है, तो आप वहां उत्तर दे सकते थे पाल शैली की खासियत है, विकल्प आपका मौजूद होगा उसमें। आइए पंद्रह नंबर प्रश्न देखिएगा, इसको छोटा करते हैं थोड़ा सा, विकल्प आपका पूरा दिखे। पंद्रह नंबर प्रश्न देखिएगा मित्रों, पंद्रहवां प्रश्न आपसे पूछ रहा है, हेलन रूबिनो ने पाल शैली को किस नाम से पुकारा? हेलन रूबिनो ने पाल शैली को एक और नाम भी दिया था या कह लीजिए पुकारा था, तो वो किस नाम से पुकारा था हेलन रूबिनो ने? इसके पहले आपने इसी प्रश्न में देखा था, इसी वीडियो में, कि लामा तारानाथ तिब्बत इतिहासकार कला समीक्षक ने जो है पाल शैली को किसी और नाम से पुकारा था, और यहाँ प्रश्न है कि हेलन रूबिनो ने पाल शैली को किस नाम से पुकारा था? पूर्वी शैली या पश्चिमी शैली कहा उन्होंने, बिहार शैली तथा बंगाल शैली कहा, उत्तरी तथा प्रबंध शैली, या इनमें से सभी का नाम उन्होंने पुकारा हेलन रूबिनो ने पाल शैली को। तो पंद्रह नंबर प्रश्न जो है उसका सही जवाब होगा बिहार शैली तथा बंगाल शैली के नाम से होल हेलन रूबिनो ने पाल शैली को पुकारा है। याद रखिएगा इस प्रश्न के इस उत्तर को ध्यान से, इस प्रश्न का सीधे उल्टा प्रश्न पूछ सकेगा अगर आपसे पूछना होगा एग्जामिनर को कि निम्न में से किस शैली को बंगाल शैली या बिहार शैली के नाम से हेलन रूबिनो द्वारा पुकारा गया। देखिएगा आपके हेलन रूबिनो का नाम जरूर देगा उसमें, क्योंकि अगर ऐसा नहीं देगा तो अगर कहीं ऑप्शन में बंगाल शैली को किस नाम से पुकारा गया तो आप बंगाल शैली को वो बंगाल शैली समझ लेंगे जो बंगाल शैली में नंदलाल बसु, अवनींद्रनाथ और रविंद्रनाथ ये सब रहा करते थे। इसलिए हवाला जब भी देगा तो हेलन रूबिनो को देगा, तब जाके आपसे ये प्रश्न पूछेगा, याद रखिएगा इस बात को। सोलह नंबर प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या सोलह। सोलह नंबर प्रश्न मित्रों पूछ रहा है कि बोध गया में महाबोधि का निर्माण किसने करवाया था? बोध गया में महाबोधि का निर्माण किया गया है और करवाने वाले शासक कौन थे? देवपाल, धर्मपाल, गोपाल या महिपाल? बोधगया आप बिहार में हैं, बोध गया, गया में है, और वहाँ पे महाबोधि है, महाबोधि, वहाँ उसका निर्माण किसने करवाया था ये पूछ रहा है। बहुत ही अच्छी जगह है, मशहूर जगह है। जब भी आप बिहार जाएं घूमने या फिर अगर हैं उसके आसपास के या वहीं के, तो जो होंगे वो तो घूमे ही होंगे। गया के बोध गया प्रसिद्ध है, गया से बोध गया प्रसिद्ध है, और बोध गया में महाबोधि प्रसिद्ध है। और उसका निर्माण करवाया था किस शासक ने, यहाँ हमारा प्रश्न यही है, सोलह नंबर। और इसका सही जवाब होगा देवपाल ने। ए राइट आंसर होगा, देवपाल ने करवाया था। ठीक है, सत्रह नंबर प्रश्न को हम देखेंगे अब। पाल शैली के बेहतरीन प्रश्नों की आज की इस सीरीज में आप सत्रहवें प्रश्न में है, और सत्रह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, पाल शैली का कौन सा शासक चैतन्य मूलगंधकुटी नामक स्तूप बनवाया था? पाल शैली का वो कौन सा शासक है जिसने चैतन्य मूलगंधकुटी नाम है, नामक स्तूप, यानी स्तूप का जो नाम है वो है चैतन्य मूलगंधकुटी नामक स्तूप बनवाया था। पाल शैली का वो शासक कौन था जिसने इस नाम के स्तूप को बनवाया था? क्योंकि आपको पता ही है कि जो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे उसमें स्तूपों का निर्माण ज़्यादा हुआ है, खासकर अशोक के समय में। और ये विकल्प में है धर्मपाल, देवपाल, महिपाल या गोपाल। इसमें से वो कौन सा पाल शासक है जिसने चैतन्य मूलगंधकुटी नामक स्तूप बनवाया था? पहले तो इसका आप आंसर देंगे, और दूसरा प्रश्न ये है आपके लिए कमेंट्स बॉक्स में, अगर वीडियो यहाँ तक पहुँच रहा है, आप देख रहे हैं, तो आपको कमेंट्स ये करना है कि मूलगंधकुटी के अलावा एक और स्तूप का नाम आपको बताना है जो पाल के इस शासक ने करवाया था, जिस शासक का आंसर मैं इसमें बताने वाला हूँ। ठीक है, यानी मूलगंधकुटी नामक स्तूप के अलावा एक और नाम है जिसको इसमें से जो आंसर मैं बताऊंगा उसने जो है उसको भी जो है पाल शासक ने वो बनवाया था। सबसे पहले इसका आंसर जो होगा वो होगा महिपाल। महिपाल ने बनवाया मूलगंधकुटी नामक स्तूप। तो महिपाल ने इसके अलावा एक और स्तूप बनवाया है, वो अपने शासनकाल में, उस स्तूप का नाम क्या है कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिएगा जरूर, और आगे मैं इसका जिक्र अगले वीडियो में करूंगा। अट्ठारह नंबर प्रश्न पे हम पहुंच चुके हैं, और अट्ठारह नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है मित्रों, पाल शैली का स्वर्णकाल किसके शासनकाल को माना जाता है? पाल शैली का स्वर्णकाल हर हर दौर में अलग अलग स्वर्णकाल रहा है, उसी तरह से मुगल का अलग रहा है, राजस्थान का अलग रहा है। तो पाल शैली का जो स्वर्णकाल है वो किसके शासनकाल को माना गया, यानी किसका शासन था जिसमें पाल शैली को स्वर्णकाल माना जाता था? महिपाल, राजा राज्यपाल, राजा धर्मपाल या राजा देवपाल, इनमें से वो कौन सा पाल शासक है जिसके शासन को हम स्वर्णकाल मानते हैं या माना जाता है। जैसे कि राजस्थान में अलग स्वर्ण काल किसी के शासन में माना गया, मुगल में अलग माना गया, उसी तरह से पाल शैली में मित्रों जो माना गया वो माना गया राजा धर्मपाल को। किसे? राजा धर्मपाल के शासक को स्वर्ण काल माना गया पाल शैली का। आपसे ये भी पूछ सकता है कि राजा धर्मपाल जो पाल शैली के शासक थे, इनमें से किस तरह के काल के नाम से उनके समय को जाना गया, तो स्वर्ण काल के नाम से। और भी तरीका है प्रश्न उसमें से पूछने का, अगर आप केयरफुली हैं तो आप उत्तर दे लेंगे। उन्नीसवें प्रश्न का अब हम जिक्र करेंगे। उन्नीस नंबर प्रश्न है, पाल युगीन पांडुलिपि चित्र अधिकांश आधारित हैं। यानी पाल के समय के जो पांडुलिपि चित्र हैं वो अधिकांश किस धर्म से आधारित है, ये पूछ रहा है, किस धर्म से संबंधित है ज़्यादातर ये, हिंदुत्व पर, शैव मत पर, ब्राह्मण धर्म पर या बौद्ध धर्म पे। तो इस प्रश्न का उत्तर तो आप अगर यहाँ तक पहुँचे हैं वीडियो में तो पूरा कमेंट्स बिना सोचे आपके पास आ जाएगा, जो तैयारी कर रहे हैं, जो पहले से जुड़े हुए हैं और जिन्होंने पाल शैली के चैप्टर को पढ़ा होगा अपने बुकों में। जैसे एक कमेंट्स और लूँगा, एक फीमेल कमेंट्स था कि सर एन सी ई आर टी की बुक किसके नाम से आती है। आप इस एन सी ई आर टी की बुक का कोई नाम नहीं रखेंगे, सिर्फ आप ये रख देंगे कि मुझे एन सी ई आर टी की ग्यारहवीं और बारहवीं की बुक चाहिए कला की। सिर्फ आपको इतना ही कहना है बुक वाली दुकान से कि एन सी ई आर टी की बुक हमको ग्यारहवीं बारहवीं की चाहिए कला की, तो आपको खुद पे खुद वो उठा के दे देगा और आपको दिख जाएगा। उसमें नाम से कोई मतलब नहीं है, सबसे बेहतरीन नाम उसके पहचानने का यही है एन सी ई आर टी। उसकी एक अपनी होती है अलग से बनाई हुई बुक, तो उसको लीजिएगा, उसको ज़रूर पढ़िएगा। मैं यही कहूँगा, जिनका कमेंट था उनको मैं बता रहा हूँ इसका, उन्होंने पूछा था सर बुक का नाम क्या है। फिर भी अगर आपको कोई परेशानी है तो मैं बता दूंगा। और इस प्रश्न का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बौद्ध धर्म। ठीक है, पाल शैली के लोग बौद्ध धर्म के अनुयायी थे और महायान शाखा से संबंधित रखते थे। आगे बढ़ते हैं, बीसवें प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या बीस, बहुत ही अच्छे अच्छे प्रश्न हमने आज इसके इस वीडियो में लिए हैं पाल शैली से संबंधित, और हमें यकीन है कि आपको बहुत पसंद आएगा। तो अगर पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपके लाइक से ही लगता है कि हाँ आपने वीडियो को पसंद किया। शेयर ज़रूर कर दीजिएगा मित्रों, आपके शेयर से हमारे चैनल पे कुछ नए मेंबर जुड़ेंगे, जो नए जुड़ेंगे वो कुछ नया भी उनके पास होगा, वो आपको ज़रूर मिलेगा, ज़रूर प्रश्न करेंगे, टेलीग्राम पे जुड़ेंगे वहाँ भी मिलेगा। तो एक दूसरे से डिस्कशन करने से प्रश्नों की संख्याओं में इजाफा होता है, बढ़ावा होता है, मजबूती होता है और एक दूसरे से अच्छी जानकारी भी होती है। एजुकेशन में तैयारी करने का यही मतलब होता है। तो चलिए, ये प्रश्न हमसे पूछ रहा है बीस नंबर, पाल वंश की सीमा रेखाओं का विस्तार करने वाला शासक कौन था? पाल वंश की जो सीमा रेखाएं थी, जो दायरा था, एरिया था, उसका विस्तार करने वाला पाल शासक कौन सा था?
विस्तार करना मतलब बढ़ाना, फैलाना, ठीक है। वो कौन था? गोपाल था, देवपाल था, धर्मपाल था या उदयपाल था? तो ड्रॉप करिए आंसर फटाफट कमेंट्स बॉक्स में मेरे उत्तर से पहले। कमेंट्स करिए अगर कला संबंधित कोई भी आपके पास डाउट हो, चाहे आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, आपके हर प्रश्नों का उत्तर AMU CLASS देगा, जितना हो सके अच्छे से, ठीक है। और हमारे इस 20 नंबर प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा धर्मपाल। पाल वंश की सीमा रेखाओं का विस्तार करने वाला यानी फैलाने वाला, बढ़ाने वाला जो शासक रहा वो धर्मपाल रहा, ठीक है। बीसवें प्रश्न के बाद अब इक्कीसवें प्रश्न पे हम पहुंचेंगे। 21 नंबर प्रश्न देखिएगा, हमसे पूछना चाहता है पाल शैली के किस शासक को उत्तरापथ का स्वामी कहा जाता है? पाल शैली का वो शासक कौन था जिसे उत्तरापथ का स्वामी कहा जाता है? धर्मपाल को, महिपाल को, देवपाल को या यदुपाल को? इसमें से कौन से पाल शासक को उत्तरापथ का स्वामी कहा गया या पुकारा गया या बुलाया गया? जो कह लीजिए अपने शब्दों में, भाव बस उसका वही होना चाहिए जो प्रश्न कहना चाहता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का यानी 21 नंबर प्रश्न का उत्तर होगा आपका जो वो हो जाएगा धर्मपाल। क्या हो जाएगा? Dharmpal. A is the right answer. बढ़ेंगे 22 नंबर प्रश्न की तरफ। 22वां प्रश्न छोटा करते हैं थोड़ा सा, विकल्प आपको दिखना चाहिए पूरा। ये है 22 नंबर प्रश्न, देखिएगा। अच्छे अच्छे प्रश्नों की सीरीज है, यकीन करते हैं आज आपको बहुत पसंद आएंगे। पाल शैली में सर्वाधिक चित्र किस संग्रहालय में सुरक्षित है? पाल शैली के जो सबसे अधिक चित्र हैं वो संग्रहालय में जिस सुरक्षित है उस संग्रहालय का नाम पूछ रहा है। इसी में एक प्रश्न था कि पाल शैली के चित्र विदेश के किस संग्रहालय में सुरक्षित है, वहां विदेश पूछा था, यहाँ पूछ रहा है कि पाल शैली के सर्वाधिक यानी सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा की बात कर रहा है, सबसे ज्यादा चित्र कौन से संग्रहालय में सुरक्षित हैं? रॉयल सोसाइटी ऑफ बंगाल के, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली के, भारत कला भवन वाराणसी के या भारत भवन भोपाल के। इनमें से वो कौन सी जगह है जहां पे पाल शैली के सबसे अधिक चित्र सुरक्षित किए गए हैं? तो मित्रों बाईसवें का राइट आंसर आपका जो होता है वो हो जाएगा रॉयल सोसाइटी ऑफ बंगाल के। यहाँ पे सुरक्षित किए गए पाल शैली के सबसे अधिक चित्र। अगर आप जाते हैं देखने तो आप अपने इतिहास को देखिए, आपको देख के दिल को बहुत सुकून मिलेगा और लगेगा कि हाँ, हर दौर में हर राजाओं ने एक अलग इतिहास बना के रखा है और कला को सजोया बनाया। बहुत लकी हैं हम कि हम हिंदुस्तान जैसे जगह पे पैदा हैं और यहाँ पे इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें राजाओं के द्वारा अलग-अलग दी गई हैं। मित्रों 23 नंबर प्रश्न कह रहा है कि पाल शैली में किस देवी देवताओं का अंकन सबसे अधिक मिलता है?
पाल शैली में देवी देवताओं का जो अंकन मिला सबसे अधिक कहाँ मिला? अशोक व गुप्त, यानी सबसे अधिक देवी देवताओं का अंकन मिलता है पाल शैली में किस देवी देवता को? ध्यान दीजिएगा, उस देवी देवताओं का नाम आपको बताना है। अशोक और गुप्त, तारा देवी मंजूश्री, कबीर और कुशल शासक, बौद्ध और महावीर। पाल शैली में किस देवी देवताओं का अंकन सबसे अधिक मिलता है? यह है तेईसवां प्रश्न, और तेईसवें प्रश्न का जो सही जवाब होगा हमारे वो हो जाएगा तारा देवी मंजूश्री। किस देवी देवताओं का अंकन सबसे अधिक मिलता है? तारा देवी और मंजूश्री का। ठीक है, चौबीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या चौबीस है और चौबीस नंबर प्रश्न आपसे पूछ रहा है, पाल शैली के संरक्षक शासक थे। पाल शैली के जो संरक्षक शासक के रूप में जाने जाते हैं वो कौन जाने जाते हैं? सोम शासक, पाल शासक, चोल शासक या शुंग शासक। तो जाहिर सी बात है चौबीस नंबर प्रश्न का आंसर आप फटाक से कमेंट्स में डाल देंगे, क्योंकि पाल के संरक्षक जाहिर सी बात है पाल शासक को ही माना गया। पाल शैली वहाँ के पाल टाइटल के हिसाब से ही चलता है। हर जगह आपने देखा वो कई जगह अलग अलग जो है टाइटल के हिसाब से अपने दौर को जो है वो लोग जीते हैं, उसी तरह से अलग अलग था। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न देखिएगा, प्रश्न संख्या 25 आपसे पूछ रहा है। उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो पाल शैली की सीरीज बहुत बेहतरीन लगेगी। कमेंट्स जरूर करिएगा कैसी लगी आज की वीडियो। पच्चीसवां प्रश्न कह रहा है, पाल शैली का जन्म किस शताब्दी में हुआ? पाल शैली का जो जन्म हुआ, जन्म वो कौन सी शताब्दी में रहा? सातवीं शताब्दी, दसवीं, नौवीं या आठवीं शताब्दी? कौन सी शताब्दी रही जिस शताब्दी में पाल शैली का उद्भव हुआ, कह लीजिए जन्म हुआ, शुरुआत हुआ। ठीक है, यह है हमारा पच्चीसवां प्रश्न और पच्चीसवें प्रश्न का हमारा सही जवाब होगा आठवीं शताब्दी में। ठीक है, लेकिन अगर प्रश्न ऐसे पूछ दे कि पाल शैली का, पाल शैली जो है चरम उत्कर्ष पे कौन सी शताब्दी में पहुंची, ध्यान से समझिएगा मेरे प्रश्न को। ये प्रश्न है कि पाल शैली का जन्म कब हुआ, यानी शुरुआत कब हुआ पाल शैली का दौर, और ये पूछ दे कि पाल शैली का चरम उत्कर्ष जो है यानी चरम की सीमा पे पाल शैली कौन से शताब्दी में था, तब उसका जो है आंसर कुछ और होगा। और आप कमेंट्स करेंगे हमको कि अगर ये प्रश्न आपसे वो पूछ दे कि पाल शैली का चरम उत्कर्ष यानी चरम पे उसका जो दौर था वो कौन सी शताब्दी में था, ये आप हमें कमेंट्स करेंगे। कल ये प्रश्न मैं आपको वीडियो में डालूंगा, उसका जिक्र करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूं कि आप इस प्रश्न का उत्तर कमेंट्स करें। ठीक है, तो चलिए मित्रों आज के लिए दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलेंगे इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज। और अगर आज की वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट्स जरूर करिएगा। Good night.